जो एफआईआर में दिया गया है, हम पर आरोप लगाया है कि संभावित उम्मीदवार हो सकते थे रिंटू सिंह। तो ये तो हम सुन के ही हतप्रद रह गए। किसी को न फंसाती है हमारी सरकार, न किसी को बचाती है। विरोधी का तो हम क्या कह सकते हैं, तो उनका काम है करना। निष्पक्षता से जांच करती है, चाहे कोई भी मामला हो, मंत्री हो, विधायक हो या आम आदमी हो। यदि फंसाने का रहता तो शक्ति मल्लिक वाला केस में tejashwi yadav को फंसा देती। हमको गांव की राजनीति से कोई मतलब नहीं है, दूर दूर तक वास्ता नहीं है। हमारी छवि को धूमिल करने के लिए इस तरह का प्रयास कर रहे हैं।
लेशी सिंह जी, विपक्ष ये आरोप लगा रहा है जो पूर्णिया में रिंटू सिंह की हत्या हुई है उसमें आपका इन्वॉल्वमेंट है, परोक्ष या अपरोक्ष रूप से।
देखिए, सबसे पहली बात तो हम जब सुने एफआईआर में दिया गया है तो हम तो हतप्रद रह गए। जो एफआईआर में दिया गया है, हम पर आरोप लगाया है कि संभावित उम्मीदवार हो सकते थे रिंटू सिंह, इसीलिए हम उनका ये करवाए, इसमें हमारी भूमिका है। तो ये तो हम सुन के ही हतप्रद रह गए कि ये संभावित में अभी तो चार एक साल चुनाव हुआ है, अभी चार साल बाकी है, कौन होगा कौन नहीं होगा, सैकड़ों हो सकता है। तो पहले तो एफआईआर में ही जो मेरा मुझ पर आरोप लगाया सुन के हम हतप्रद रह गए। तो इसमें तो कहीं से हमारी सरकार जांच कराएगी। सरकार, हमारी सरकार में माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी के नेतृत्व वाली सरकार में सबको भरोसा रखना चाहिए कि यहाँ किसी को न फंसाती है हमारी सरकार, न किसी को बचाती है। उसमें पुलिस जांच करेगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, जांच में आ जाएगा।
विरोधी लोग काफी हावी हैं, आक्रामक हो रहे हैं सरकार पर।
नहीं, विरोधी लोग तो करेंगे ही, विरोधी का तो हम क्या कह सकते हैं, तो उनका काम है करना। लेकिन हम लोग इससे कहीं भाग नहीं रहे हैं। हमारी सरकार जो है इसमें पूरा निष्पक्षता से जांच करती है, चाहे कोई भी मामला हो, मंत्री हो, विधायक हो या आम आदमी हो। न हमारी सरकार में किसी को बचाते हैं, न किसी को फंसाते हैं। यदि ऐसा होता, नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं कि वो जो आरोप लगा रहे हैं, तब तो सबसे पहले तो शक्ति मलिक का केस हुआ था, हत्या हुआ था, उसमें नाम आ रहा था tejashwi yadav का, तो सबसे पहले तो उनको ही इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि जिम्मेवारी वाला पद है। नेता प्रतिपक्ष जो है सरकार का सुविधा ले रहे हैं, कैबिनेट मंत्री का दर्जा है, तो हमारी सरकार माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व वाली सरकार पर भरोसा रहना चाहिए। यदि फंसाने का रहता तो शक्ति मलिक वाला केस में tejashwi yadav को फंसा देती। तो इसलिए भरोसा रखना चाहिए कि दूध का दूध पानी का पानी होगा और जो हमारी सरकार में निष्पक्ष जांच होगी और जो पुलिस जांच करेगी उसमें साफ हो जाएगा किसका इसमें किस कौन दोषी है कौन नहीं है।
किसी भी जांच के लिए आप तैयार हैं?
हम तो तैयार हैं, हम तो किसी भी तरह का जांच करें इसके लिए तैयार हैं।
क्या इसमें आपको कोई राजनीति दिखाई दे रही है क्या?
इसमें तो हमको घसीटा गया है, नाहक हमको घसीटा गया है। हम तो गांव में करीब 21 साल हो गया हम गांव में रहते नहीं हैं और बहुत ही कम जाना आना होता है मेरा, और 21 साल से हम पूर्णिया में रह रहे हैं। हमको गांव की राजनीति से कोई मतलब नहीं है, दूर दूर तक वास्ता नहीं है। इसमें तो
क्या आपको क्या आपको लग रहा है कि एक राजनीतिक शिकार आपको बनाया जा रहा है जानबूझ?
हमारी छ, हमारी छवि को धूमिल करने के लिए इस तरह का प्रयास कर रहे हैं कि इनकी छवि धूमिल हो, इनकी प्रतिष्ठा धूमिल हो, नाहक घसीटा जा रहा है। इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है।
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।